गुरुजी प्रणाम। प्रणाम, आओ बैठो। और कैसे हो? अच्छे हैं गुरुजी। गुरुजी पॉप फिल्टर लेला का? <laughs> पहली तो बात, इसे पॉप फिल्टर नहीं कहते हैं, इसे पॉप फिल्टर कहते हैं। अरे P O P. गुरुजी पॉप फिल्टर का क्या यूज होला? अरे सॉरी, ये पॉप फिल्टर का क्या यूज होला? तो चलो आओ मैं बताता हूँ कि पॉप फिल्टर का क्या काम होता है। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि पॉप फिल्टर का वॉइस रिकॉर्डिंग में क्या काम होता है और इसका यूज हम क्यों करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक सेठ और आइए दोस्तों इस वीडियो में पॉप फिल्टर के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक पॉप फिल्टर है और जो सिंगिंग करते हैं, जो लोग गाते हैं उनको तो इसके बारे में पता है कि इसका क्या यूज होता है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो देखते हैं, वीडियोस में देखते हैं, मूवीज़ में देखते हैं कि यार ये माइक के पीछे ये क्यों लगा रहता है, इसे क्या आवाज़ फिल्टर होता है, आवाज़ बढ़िया होता है, ऐसा कुछ। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि इसका क्या यूज होता है। दोस्तों पॉप फिल्टर का जो स्टैंडर्ड साइज होता है वो इतना बड़ा ही होता है, ये हर तरह के माइक को कवर कर लेता है। और दोस्तों आजकल जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे जाती जा रही है, पॉप फिल्टर्स भी छोटे होते जा रहे हैं। हर माइक के हिसाब से अब पॉप फिल्टर आने लगे हैं, पर ज़्यादातर आप इतने बड़े साइज के ही पॉप फिल्टर को देखेंगे। दोस्तों पॉप फिल्टर को इस्तेमाल करने से और न इस्तेमाल करने से आपके रिकॉर्डिंग में ज़मीन आसमान का अंतर आ जाता है दोस्तों, ज़मीन आसमान का। क्योंकि कुछ अक्षर ऐसे होते हैं जिन्हें जब हम बोलते हैं, प्रोनाउंस करते हैं, तो वो बहुत तेज़ गति से जाके माइक में लड़ते हैं, तो उससे क्या होता है, एक आ, पिक आ जाता है रिकॉर्डिंग में। तो पिक क्या होता है वो आ, हमें सुनने में आता है, लाइक हम भ बोल रहे हैं भाइयों बहनों, तो आप जब स्पीकर के थ्रू सुनेंगे तो भड़ाम भड़ूम ऐसा कुछ सुनाई देता है। दोस्तों कुछ अक्षर ऐसे होते हैं जिन्हें जब हम प्रोनाउंस करते हैं, जिन्हें जब हम बोलते हैं तो उनका थ्रो माइक पे बहुत तेज़ होता है, लाइक प, फ, भ, जो अक्षर होठों से निकलते हैं, लाइक प, फ, भ। तो इन अक्षरों का जब गायन में, इन अक्षरों को जब हम गाते हैं, आ, कोई सॉन्ग गा रहे हैं मान लीजिए, या कोई भाषण दे रहे हैं, लाइक मोदी जी देते हैं भाइयों बहनों, लाइक भाइयों बहनों, तो क्या हो रहा है दोस्तों, जब जब मैं भा बोल रहा हूँ वो, वो थ्रो क्या हो रहा है, माइक पे तेज़ी से जा रहा है और रिकॉर्डिंग में एक पिक क्रिएट हो रहा है। तो जब रिकॉर्डिंग में पिक क्रिएट होती है तो जब हम सुनते हैं तो वो बहुत ऑकवर्ड लगता है, लाइक भड़ाम भड़ूम, कुछ इस तरह से आप सुनते हैं। तो दोस्तों Pop Filter का यही काम होता है कि उन अक्षरों को जब हम Pop Filter के थ्रू गाते हैं तो एयर का जो फोर्स होता है उसको कट कर देता है, उसको नॉर्मल कर देता है। लाइक भाइयों बहनों, भाइयों बहनों, तो जो पिक क्रिएट होता है रिकॉर्डिंग में उस पिक को ख़त्म कर देता है। और दोस्तों जब रिकॉर्डिंग में कोई पिक नहीं रहता है तो सुनने में अच्छा लगता है। ये तो दोस्तों स्टूडियोज़ में ही ज़्यादा यूज़ होता है, और लाइव जब हम गाते हैं तो उसमें भी हमें Pop Filter लगा लेना चाहिए। वो ऐसा नहीं होता है, वो एक फोम से कवर होता है, जैसा कि आपने देखा होगा न्यूज़ रिपोर्टिंग वाले अपने माइक्स में लगाए रहते हैं, तो वो भी Pop Filter ही है। रिकॉर्डिंग अच्छे से हो, क्लियर हो, कोई इसमें पिक्स ना हो, इसलिए उस फोम को लगाते हैं। तो जब कभी आप लाइव गाइए या स्पीच दीजिए तो इस बात का ध्यान रखिए कि आपके माइक में Pop Filter लगा हुआ है, उससे आपका इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है। दोस्तों आपने बहुत बार ऐसा देखा सुना होगा कि कई लोग भाषण तो अच्छा देते हैं, गाते भी अच्छे हैं, लेकिन Pop Filter के ना होने की वजह से जो आउटपुट आता है, जो, जो अक्षर लड़ते हैं माइक में जाके डायरेक्ट, तो उनसे काफ़ी डिस्टरबेंस होती है दोस्तों। अब दोस्तों ये भी सोचिए कितनी बड़ी बात है कि पहले के जो सिंगर थे दोस्तों, उस समय Pop Filter नहीं था, तो उस समय क्या करते थे, किशोर दा जी ने अपने एक रिकॉर्डिंग, एक इंटरव्यू में कहा है कि वो लोग थोड़ा ऐसे होके गा लेते थे माइक से, थोड़ा ऐसे होके गा लेते थे, थोड़ा ऊपर नीचे करके एडजस्ट करके वो गाते थे। तो कितना मुश्किल था दोस्तों। अब तो इतनी टेक्नोलॉजी आ चुकी है और बहुत ही आसानी हो चुकी है गाने में। तो बेसिकली यही काम होता है एक Pop Filter का। आ, तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें, और अगर आप मेरे YouTube चैनल पे अभी नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।